हेलो दोस्तों, आज है 20 मार्च 2021 और 20 मार्च 2021 से जितने भी हरियाणा के current affair क्वेश्चन बनते हैं हम सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ उनके बारे में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। लास्ट में आपके लिए क्वेश्चन और आप इस current affair की PDF फाइल को डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन पर। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस जिले में शहरों की तर्ज पर गांव में राज्य की पहली मॉडर्न कॉलोनी भी बनाई जाएगी? तो किस जिले में बनाई जाएगी? शहरों की तर्ज पर गांव में भी मॉडर्न कॉलोनी बनाई जाएगी और ये राज्य की पहली मॉडर्न कॉलोनी होगी। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ये पानीपत जिले में बनाई जाएगी। अब इसके बारे में जान लेते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट। हरियाणा ग्रामीण विकास प्राधिकरण द्वारा राज्य की पहली मॉडर्न कॉलोनी पानीपत जिले के गांव इसराना में, आपको ये नाम याद रखना, इसराना गांव में शहरों की तर्ज पर पहली मॉडर्न कॉलोनी बनाई जाएगी और इन कॉलोनियों में ग्रामीण क्षेत्र में गरीब लोगों के लिए योजनाबद्ध तरीके से विकसित किया जाएगा इन कॉलोनियों को। यहाँ पर बिजली की सुविधा के लिए अलग से पावर हाउस होगा, कम्युनिटी सेंटर होगा, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स होंगे और अच्छी सड़कें होंगी इन कॉलोनियों में। दोस्तों जिक्र पानीपत का हुआ तो पानीपत के बारे में पढ़ लेते हैं। पानीपत के बारे में पढ़ लेते हैं। ये रहा पानीपत, इसकी सीमा लगती है करनाल जिले से, जींद जिले से, सोनीपत जिले से। और जान लेते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट पानीपत के बारे में। पानीपत को बुनकर नगरी कहा जाता है। स्थापना हुई थी एक नवंबर उन्नीस सौ नवासी को। पानीपत में सबसे ज़्यादा अचार की फैक्ट्री भी है। हरियाणा का पहला जिला ऊर्जा पार्क पानीपत के नौलाथा में स्थित है, ये भी आपको याद रखना है, नौलाथा में। और पढ़ लेते हैं महेश दत्त शर्मा, इसको खादी का पुरोधा भी कहा जाता है और ये पानीपत से बिलोंग करते हैं। इब्राहिम लोधी की कब्र, अल्ताफ हुसैन अली की कब्र पानीपत में स्थित है। यहाँ के मुख्य पर्यटन स्थल के बारे में जान लेते हैं। काबुली बाग, काला अंब, सलारगंज गेट, कोस मीनार, बलुलेज यहाँ की प्रमुख पर्यटन स्थल है। और यहाँ के मस्जिद, मंदिर, दरगाह के बारे में पढ़ लेते हैं क्योंकि ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सिद्धि शिव शनिधाम स्थित है, बू अली शाह कलंदर की दरगाह है, हजरत शेख जलालुद्दीन की दरगाह भी स्थित है। और जान लेते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट, सैयद रोशन अली शाह की दरगाह स्थित है, हजरत ख्वाजा शमसुद्दीन का मकबरा है, देवी तालाब शिव मंदिर है, पाथरी का मेला भी लगता है पानीपत में। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है पानीपत के संबंधित जो आपके एग्जाम में हेल्प करेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो है, हरियाणा के किस प्रोफेसर को इंडियन एक्सीलेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो किस प्रोफेसर को किया गया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, प्रोफेसर राजपाल को इंडियन एक्सीलेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब इसके बारे में जान लेते हैं ये अवार्ड है क्या। राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय हिसार के हिंदी विभाग के असिस्टेंट प्रोफेसर राज्यपाल को उच्च शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने पर राजस्थान की राजधानी जयपुर में आयोजित सम्मान समारोह में इंडियन एक्सीलेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया है।
दोस्तों साथ ही साथ हरियाणा की कुछ इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण योजनाएं भी पढ़ लेते हैं जो HSSC के एग्जाम पॉइंट से इंपॉर्टेंट है। ऑपरेशन मुस्कान योजना की शुरुआत की गई थी 1 जुलाई 2015 को। हर घर या हर घर हरियाली योजना जुलाई 2015 में शुरू की गई थी। विधायक आदर्श ग्राम योजना 6 जुलाई 2015 में शुरू की गई थी। थारी पेंशन थारे पास योजना 4 अगस्त 2015 को शुरू की गई थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 है, हरियाणा पंजाबी साहित्य अकादमी द्वारा प्रकाशित पंजाबी भाषा की शब्द बूंद नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? तो किसने किया? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए सत्यदेव नारायण आर्य ने पंजाबी भाषा द्वारा लिखित शब्द बूंद नामक पुस्तक का विमोचन किया है। अब पढ़ लेते हैं सत्यदेव नारायण आचार्य के बारे में। सत्यदेव नारायण आचार्य हरियाणा के राज्यपाल हैं। इनका जन्म 1 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को राजगिरी जिला नालंदा बिहार में हुआ था। 25 अगस्त 2018 से हरियाणा के राज्यपाल है। वह हरियाणा के सत्रहवें राज्यपाल है। आपको ये डेट याद रखनी, 25 अगस्त 2018 से हरियाणा के राज्यपाल है और ये सत्रहवें राज्यपाल है। दोस्तों साथ ही साथ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते हैं, हरियाणा के प्रमुख मंदिर पढ़ लेते हैं ताकि आपका haryana current affair के साथ haryana GK का भी रिवीजन होता रहे। थानेश्वर महादेव मंदिर स्थित है थानेश्वर कुरुक्षेत्र में। देवी कुब भद्रकाली मंदिर है कुरुक्षेत्र में जिले के रेलवे स्टेशन के पास। नारायण मंदिर है कुरुक्षेत्र में। बिरला मंदिर है कुरुक्षेत्र के पेहवा सड़क पर। भगवान शिव मंदिर है, माधवाला मंदिर भी कहते हैं इसे, नारनौल में है। ग्यारह रुद्री शिव मंदिर है कैथल में। सर्वेश्वर महादेव मंदिर है कुरुक्षेत्र में। अम-, अम्बकेश्वर महादेव मंदिर है कैथल में। लक्ष्मी नारायण मंदिर है कुरुक्षेत्र में। हनुमान मंदिर है कैथल में। चलते हैं नेक्स्ट और पढ़ लेते हैं। देवी तालाब शिव मंदिर है पानीपत में। अदिति का मंदिर है अमीन गांव करनाल में। पंचवटी का मंदिर है पलवल में। और दुख दुखेंजवर मंदिर है कुरुक्षेत्र जिले में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 4 है, हरियाणा राज्य का पहला साइकिल वेलोड्रम किस जिले में बनाया जाएगा? तो किस जिले में बनाया जाएगा हरियाणा राज्य का पहला साइकिल वेलोड्रम? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, कुरुक्षेत्र जिले में हरियाणा राज्य का पहला साइकिल वेलोड्रम बनाया जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट, अब और ये कहाँ पर बनाया जाएगा इसके बारे में पढ़ लेते हैं। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय में राज्य का पहला साइकिल वेलोड्रोम बनाया जाएगा, यानी कि के के यूनिवर्सिटी में बनाया जाएगा हरियाणा राज्य का पहला साइकिल वेलोड्रोम। दोस्तों अब जिक्र कुरुक्षेत्र का हुआ तो आपको पहले मैं कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय के बारे में बताया था, उसकी स्थापना 1956 में की गई थी और उसका उद्घाटन किया था हरियाणा वो सॉरी भारत के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद द्वारा। अब कुरुक्षेत्र के बारे में पढ़ लेते हैं। दोस्तों ये रहा कुरुक्षेत्र, यहाँ पर इसकी सीमा लगती है अम्बाला, यमुनानगर, करनाल और कैथल के साथ में। अब जान लेते हैं इसके बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट।
कुरुक्षेत्र जिले को 23 जनवरी उन्नीस सौ तिहत्तर को करनाल से अलग करके बनाया गया था, यानी कि इसे 23 जनवरी उन्नीस सौ तिहत्तर को करनाल से अलग करके बनाया गया था कुरुक्षेत्र जिले को। वामन पुराण के अनुसार कुरुक्षेत्र को पांडव वन, सूर्यवन, आदित्यवन, शांतिवन के नाम से भी जाना जाता है। और जान लेते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट। अल बरूनी द्वारा लिखी गई किताब अल हिंद में ब्रह्म सरोवर का वर्णन मिलता है जो कुरुक्षेत्र में स्थित है। कुरुक्षेत्र में सन उन्नीस सौ नवासी में प्रथम बार गीता जयंती उत्सव मनाया गया, जिसे अब हम अंतर्राष्ट्रीय गीता जयंती महोत्सव कहते हैं। और पढ़ लेते हैं, यह हरियाणा का एकमात्र ऐसा जिला है जिसके स्वयं के नाम पर विधानसभा सीट नहीं है। दोस्तों ये पॉइंट आपके लिए शायद नया होगा। कुरुक्षेत्र एक ऐसा एकमात्र जिला हरियाणा का जिसके स्वयं के नाम पर विधानसभा सीट नहीं है। नेक्स्ट पढ़ लेते हैं, पेहवा को हरियाणा की गया नगरी के नाम से भी जाना जाता है। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी। श्री कृष्ण संग्रहालय उन्नीस सौ सतासी में बना था और कुरुक्षेत्र को संग्रहालयों की नगरी भी कहा जाता है। काला कमली बाबे का डेरा भी स्थित है। बिरला मंदिर उन्नीस सौ बावन में बनाया गया था। शेख चिल्ली का मकबरा जिसे हरियाणा का ताजमहल कहा जाता है। देवी भद्रकाली शक्तिपीठ स्थापित है। गुलजारी लाल नंदा संग्रहालय है। मगरमच्छ प्रजनन केंद्र है। ब्लैक बक प्रजनन केंद्र है कुरुक्षेत्र के पीपली में। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे कुरुक्षेत्र से संबंधित। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा के किस विधायक को सर्वश्रेष्ठ विधायक अवार्ड 2020-21 मिला है? दोस्तों 8 मार्च को इसकी घोषणा की गई थी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर, लेकिन दिया गया अठारह मार्च को, इसलिए आपको दोबारा रिपीट करवा रहा हूँ। तो मिला है अभय सिंह यादव और वरुण चौधरी, इनको सी ऑप्शन ए बी और दोनों को मिला है। पढ़ लेते हैं इनके बारे में कहाँ से कौन है। अंबाला के मुलाना से कांग्रेस विधायक वरुण चौधरी और नारनौल के नांगल चौधरी से विधायक अभय सिंह यादव को श्रेष्ठ विधायक 2020-21 का अवार्ड मिला है। और सदन में विधायकों को इनकी इस अवार्ड के तहत एक प्रमाण पत्र दिया गया और साथ ही एक लाख रुपए का चेक भी दिया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छः है, हरियाणा के किस जिले की ऑयल रिफाइनरी इंडियन ऑयल की सबसे बड़ी तेल रिफाइनरी बनने जा रही है? तो किस जिले की है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, पानीपत जिले की तेल रिफाइनरी इंडियन ऑयल की सबसे बड़ी तेल रिफाइनरी बनने जा रही है। इसके बारे में पढ़ लेते हैं। आईओसीएल की 11 रिफाइनरियों में पानीपत स्थित इंडियन ऑयल की रिफाइनरी अब सबसे बड़ी होगी। इंडियन ऑयल बोर्ड ने दो दिन पहले ही यानी कि कुछ दिन पहले ही पानीपत रिफाइनरी के लिए बत्तीस हज़ार नौ सौ चालीस करोड़ रुपए के, के, के लिए एक बजट पेश किया है ताकि इसकी परियोजना को और बढ़ाया जा सके। पानीपत रिफाइनरी की तेल शोधन क्षमता वर्तमान में पंद्रह मिलियन मीट्रिक टन प्रति वर्ष है, जो आगे पच्चीस मिलियन टन हो जाएगी प्रति वर्ष। और इस विस्तार के साथ यह सबसे बड़ी तेल रिफाइनरी हो जाएगी हरियाणा में इंडियन ऑयल की।
और यह परियोजना 2024 तक लागू हो जाएगी पूरी तरह से। स्थित कहाँ? तो पानीपत रिफाइनरी यह बाहुली गांव में स्थित है। इसकी स्थापना 1980 में की गई थी। इसका वर्तमान में चेयर है चेयरमैन मिस्टर संजीव सिंह और इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के तहत यह स्थापित की गई है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात है, हरियाणा सरकार ने सरकारी व निजी संपत्ति के नुकसान की भरपाई के लिए किस विधेयक को पारित किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, संपत्ति अक्षति वसूली विधेयक 2021 को पेश यानी कि विधेयक को पारित किया हरियाणा सरकार ने। अगर किसी आंदोलन हड़ताल में अगर किसी सरकारी व निजी संपत्ति को नुकसान हो जाए तो इस विधेयक के तहत, इस कानून के तहत उस संपत्ति का भरपाई की जा सकती है उन आंदोलनकारियों से। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ है, हरियाणा सरकार ने नई शिक्षा नीति को राज्य में कब तक लागू करने का लक्ष्य रखा है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, 2025 तक हरियाणा सरकार ने लक्ष्य रखा है कि वह 2025 तक हरियाणा में यह नई शिक्षा नीति को लागू कर देगी। सीएम ने कहा कि केंद्र सरकार ने नई शिक्षा नीति को 2030 तक सभी राज्यों में लागू करने का लक्ष्य रखा है। हरियाणा पाँच साल पहले इनकी 2025 तक इस नीति को लागू कर देगा। इसके लिए केंद्रीय मानव संसाधन मंत्री को यह सूचित भी किया जा चुका है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नौ है, हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे में संशोधन के तहत पंचायती राज का कार्यकाल कब से मान्य होगा? तो इसके बारे में आपको पहले डिटेल पहले बता देता हूँ डिटेल से। देख, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, पहली बैठक के बाद। यानी कि अगर भी किसी भी पंचायत के चुनाव होते हैं, उनकी जब भी पहली बैठक होती है तब उस पंचायत का कार्यकाल शुरू हो जाएगा पाँच वर्ष के लिए। और पहले क्या था इसके बारे में पढ़ लेते हैं एक बार नीचे। विधानसभा में हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे में संशोधन किया गया है। हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के प्रावधान को भारत के संविधान के प्रावधान के अनुरूप लाने के लिए ग्राम पंचायतों, ग्राम समितियों, जिला परिषदों का पाँच साल का कार्यकाल उनकी पहली बैठक की तिथि से होगा। इनकी पहली बैठक से ही से उनका कार्यकाल शुरू हो जाएगा। अभी तक पहले क्या था, इस विधेयक से पहले क्या था, यानी कि इस संशोधन से पहले होता था कि अभी तक राज्य चुनाव आयोग की तरफ से निर्वाचित प्रतिनिधियों को अधिसूचना जारी की जाती थी, यानी कि राज्य चुनाव आयोग उन्हें डेट तय करता था, इनकी इसके बाद उनका कार्यकाल होगा। लेकिन अब पहली बैठक चुनाव होने के बाद पहली बैठक के बाद इनका कार्यकाल शुरू हो जाएगा। आपको याद रखना, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ग्राम सचिव पटवारी के लिए। अब पढ़ लेते हैं हरियाणा पंचायती राज अधिनियम के बारे में। अरे हरियाणा में उन्नीस सौ चौरानवे से पहले अपना कोई भी पंचायती राज अधिनियम नहीं था, बल्कि पंजाब ग्राम पंचायत एक्ट उन्नीस सौ बावन, पंजाब पंचायत समिति एक्ट उन्नीस सौ इकसठ लागू होता था। लेकिन 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को इन दोनों को मिलाकर हरियाणा पंचायत राज अधिनियम लागू किया गया 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को। और इसी के तहत पहला चुनाव हुआ था दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे में। हरियाणा पंचायती राज संशोधन विधेयक यानी कि इसमें पहला संशोधन गया था 2015 में शिक्षा लागू की गई थी। और इसमें दूसरा संशोधन किया गया था 2020 में, जिसके तहत राइट टू रिकॉल प्रस्ताव लाया गया था, जिसके तहत हम सरपंच जिला परिषद को हटा सकते हैं उसके पद से। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस है, हरियाणा सरकार ने किस प्रकार के स्कूल बंद कर दिए हैं? तो हरियाणा सरकार किस प्रकार के स्कूल बंद कर देगी या कर दे है अब वर्तमान में? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन है किसान मॉडल स्कूल हरियाणा सरकार बंद करने जा रही है। ऐसा क्यों, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने कहा कि किसान मॉडल स्कूल में विद्यार्थी नहीं आए, ऐसे में इस योजना को बंद कर दिया जाएगा और सरकार अब सरस्वती मॉडल स्कूल स्थापित करेगी। ये इंग्लिश मीडियम स्कूल सीबीएसई से संबंधित होंगे। चलते हैं नेक्स्ट। दोस्तों अब अगर रिवीजन टाइप हमने जो क्वेश्चन पढ़े उनका फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं ताकि आपको क्वेश्चन अच्छी तरह याद रह सके। हरियाणा के किस जिले में शहरों की तर्ज पर गांव में राज्य की पहली मॉडर्न कॉलोनी बनाई जाएगी? तो ये बनाई जाएगी पानीपत जिले के इसराना में। इसराना का नाम आपको याद रखना, इसराना का। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो है, हरियाणा के किस प्रोफेसर को इंडियन एक्सीलेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो सम्मानित किया गया प्रोफेसर राजपाल को, और ये हिसार के गवर्नमेंट कॉलेज में प्रोफेसर है हिंदी के। क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा पंजाबी साहित्य अकादमी द्वारा प्रकाशित पंजाबी भाषा की शब्द बूंद नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? तो सत्यदेव नारायण आर्य ने, ये हरियाणा के राज्यपाल हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा राज्य का पहला साइकिल वेलोड्रम किस जिले में बनाया जाएगा? तो बनाया जाएगा कुरुक्षेत्र जिले के कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय में। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा के किस विधायक को सर्वश्रेष्ठ विधायक अवार्ड दो हज़ार बीस इक्कीस मिला है? तो मिला है अभय सिंह यादव और वरुण चौधरी को। क्वेश्चन नंबर छह है, हरियाणा के किस जिले की ऑयल रिफाइनरी इंडियन ऑयल की सबसे बड़ी तेल रिफाइनरी बनने जा रही? तो बनने जा रही है पानीपत की ऑयल रिफाइनरी बहाली गांव में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सात है, हरियाणा सरकार ने सरकारी व निजी संपत्ति के नुकसान की भरपाई के लिए किस विधेयक को पारित किया है? तो संपत्ति अक्षति वसूली विधेयक 2021 को। क्वेश्चन नंबर आठ है, हरियाणा सरकार ने नई शिक्षा नीति को राज्य में कब तक लागू करने का लक्ष्य रखा है? तो 2025 तक यह शिक्षा नीति लागू कर दी जाएगी। क्वेश्चन नंबर नौ है, हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे में संशोधन के तहत पंचायती राज का कार्यकाल कब से मान्य होगा? यानी कि चुनाव के बाद जब उनकी पहली बैठक होगी तभी से उनका पाँच साल का कार्यकाल मान्य हो जाएगा, यानी कि तभी से उनके पाँच साल काउंट होने शुरू हो जाएंगे। ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर दस है, हरियाणा सरकार ने किस प्रकार के स्कूल बंद कर दिए? तो किसान मॉडल स्कूल बंद कर दिए हैं। चलते हैं दोस्तों, लास्ट वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हरियाणा के किस जिले में पायलट प्रशिक्षण के लिए फ्लाइंग क्लब बनाया जाएगा? तो बहुत से बच्चे ने राइट आंसर दिया, थैंक यू सो मच उनका आंसर देने के लिए। उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, हिसार जिले में पायलट प्रशिक्षण के लिए फ्लाइंग क्लब बनाया जाएगा। चलते हैं आज के लिए क्वेश्चन पर। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने प्रदेश के लिए इमरजेंसी बजट की सीमा को बढ़ाकर दो सौ करोड़ रुपए से कितना कर दिया है? अगर आपको इसका आंसर पता तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना, क्योंकि अगर हम किसी भी चीज़ को लिख कर देखते हो हमें लंबे समय तक याद रहती है, उसका फायदा एग्जाम में हमें ही मिलता है। तो कमेंट जरूर करना और साथ ही साथ हरियाणा के बजट 2021-22 के बारे में भी कुछ बताना ताकि आपको याद रह सके। तो थैंक यू सो मच आपका वीडियो देखने के लिए।